मेरे प्रियो जय मसीह की योना अध्याय दो वचन आठ कहता है, जो लोग धोखे की व्यर्थ वस्तूओं पर मन लगाते हैं, वे अपने करूणा निधान को छोड़ देते हैं। अब मैं आपके बारे में नहीं जानता, लेकिन यह वचन वास्तव में मेरे लिए चीजों का एक दृष्टिकोंड रखता है। जब आप किसी प्रतिमा से चिपके रहते हैं, तो आप ईश्वर के प्रेम को नकार रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि वह आप पर अपना प्रेम बर जान्दी ही हैं, वे मनुष्यों की बनाई हुई हैं। उनके मुह तो रहता है, परंतु वे बोल नहीं सकती। उनके आखें तो रहती हैं, परंतु वे देख नहीं सकती। उनके कान तो रहते हैं, परंतु वे सुन नहीं सकती। ना उनके कुछ भी सांस चलती है। जैसी वे हैं, वैसे ही उनके बनाने वाले भी हैं, और उन पर सब भरोसा रखने वाले भी वैसे ही हो जाएंगे. मेरे प्रिय सुनने वालों, मैं आपको यह बताना चाहता हूँ केवल परमेश्वर ही हमारे हृदय में छिपी हुई गहरी लालसा को संतुष्ट कर सकता है केवल परमेश्वर ही हमें परिपूर्ण कर सकता है और हमारे जीवन को अर्थ और उद्देश्य दे सकता है इसलिए जब हम उसे कमतर चीजों से बदलने की कोशिश करते हैं तो हम हमेशा खाली हाथ लोटते हैं और यह परमेश्वर के दिल को दुखी करता है पुराने नियम के लोगों को उनकी प्रतिमा पूजा के लिए कड़ी सजा दी गई थी लेकिन हर बार परमेश्वर ने उन्हें अपने पाप का पश्चा ताप करने और एक बार फिर उसके पास लोटने का मौका भी दिया और वह हमें भी वही मौका वह देता है फिर निर्गमन की पुस्तक 20 अध्याय 3-6 वचन में लिखा गया है तू मुझे छोड़ दूसरों को ईश्वर करके न मानना तू अपने लिए कोई मूर्ती खोद करना बनाना न किसी की प्रतिमा बनाना जो आकाश में वह पृत्वी पर वह पृत्वी के जल में है तू उनको दंडवत न करना और न उनकी उपास न करना जीवित परमेश्वर की सच्ची आराधना इसलिए आज मैं आपको अपने जीवन में प्रतिमाओं को तोड़ने के लिए प्रोत्साहित करता हूँ अब कोई प्रतिमा न हो नहीं धन की प्रतिमाए नहीं रिष्टों की प्रतिमाए नहीं सांसारिक शक्ती की प्रतिमाए बाइबल में दूसरा तीमुथियूस तीन अध्याय की एक से पाँच वचनों तक हमें उन विशेशताओं की संपूर्ण सूची दी गई है जो अंतिम दिनों में लोगों में पाई जा सकती है संतो जब मैं शास्त्र के इस अंश को पढ़ता हूँ तो मैं आपको अपने जीवन में जाकने और इमानदारी से यह बताने के लिए प्रोथसाहित करता हूँ कि क्या इन में से कोई भी चीज आपके जीवन में पाई जा सकती है जैसा इसमें लिखा है पर यह जान रख कि अंतिम दिनों में कठिन समय आएंगे क्योंकि मनुष्य अपस्वार्थी, लोभी, डींगमार, अभिमानी, निंदक, मातापिता की आग्या टालने वाले, कृतग्न, अपवित्र, दयारहीत, क्षमारहीत, दोश लगाने वाले, असंयमी, कठोर, भले के बैरी विश्वास घाती, धीठ, घमंडी और परमेश्वर के नहीं वरन सुख विलास ही के चाहने वाले होंगे वे भक्ति का भेश तो धरेंगे, पर उसकी शक्ति को न मानेंगे ऐसों से परे रहना, हम सभी विश्वासी हैं हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि हम पाप से मुक्त हैं और दुखत सच्चाई यह है कि कोई भी व्यक्ति उतना आत्मिक और पवित्र नहीं है जितना वे चाहते हैं कि हर कोई विश्वास करे और आज मेरा संदेश वास्तव में इन में से कुछ बिंदूओं को उजागर करना है और आपको शरीर की चीजों को त्यागने के लिए प्रोटसाहित करना है हमने अभी दूसरे तीमुथियूस अध्याय तीन में जो सूची पढ़ी है उसमें से कुछ बातें उभर कराती है लोग स्वार्थी होंगे पैसे के प्रेमी इसका मतलब है कि वे खुद को और पैसे को परमेश्वर से उपर रखेंगे मेरी बहन, मेरे भाई, क्या आपके दिल में स्वार्थ के प्रती प्रेम पाया जा सकता है दूसरा, लोग एहसान फरामोश होंगे इसलिए परमेश्वर की सारी अच्छाईयों के लिए सभी के लिए दया दिखाई गई है उसकी कृपा और सुरक्षा के लिए लोगों में कोई अरुचिकर नहीं होगी प्रभु की महिला, प्रभु के आदमी, क्या आपके दिल में एहसान फरामोश है और अंत में, लोगों में इश्वरियता का दिखावा होगा धर्म का एक बाहरी रूप होगा लेकिन वे उसकी शक्ति को अस्वी कार करेंगे क्योंकि उनके पास वास्तव में इश्वर का प्रेम नहीं है उनमें वास्तव में पवित्र आत्मा काम नहीं कर रहा है और इसलिए मैं आपको प्रोथसाहित करना चाहता हूँ कि आप येश्व मसीह को स्वयम जाने इस बात पर भरोसा न करें कि कोई और उसके बारे में क्या कहता है इस बात पर भरोसा न करें कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं बलकि इसके बजाए परमेश्वर के वचन की खोज में खुद को समर्पित करें ताकि आप उसे स्वयम जान सकें पवित्र आत्मा को अपने जीवन में आमंत्रित करें और उसे आपको सत्य और ईश्वर के बारे में रहस्योद घाटन में ले जाने दें बाइबल युहन्ना 14 अध्याय 15 से 17 वचन में कहती है यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्याओं को मानोगे और मैं पिता से बिनती करूँगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सरवदा तुम्हारे साथ रहे अर्थात सत्य का आत्मा जिसे संसार ग्रहन नहीं कर सकता क्योंकि वह न उसे देखता है और न उसे जानता है तुम उसे जानते हो क्योंकि वह तुम्हारे साथ रहता है और वह तुम में होगा जब आप परमेश्वर के प्रेम को उसके दिव्य, सच्चे और शाश्वत प्रेम को पहचानेंगे और उसका अनुभव करेंगे, तो आप स्वार्थी या धन के प्रेमी नहीं रहेंगे, क्योंकि ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे आप परमेश्वर से मिल सकें और वैसे ही बन परमेश्वर के प्रती कैसे आभारी नहीं हो सकते और अंत में अपने जीवन और अपने दिल में पवित्र आत्मा के लिए जगह बनाएं, वह आपके जीवन में एक नवीनी करण, एक परिवर्तन लाएगा, जो आपके दिल से शुरू होता है, इस तरह आप सभी जूठे द और धार्मिक्ता से छुटकारा पालेंगे, क्योंकि आप वास्तव में यीश्व मसीह को जान जाएंगे, आए अब हम सब मिलकर परमेश्वर के पास जाएं और प्रार्थना करें, प्रिय पिता, आप मेरे हृदय के राजा हैं, आप मेरे उद्धार करता हैं, प्रभु यहरी, अलौकिक प्रेम के लिए प्रशंसा करता हूँ, जिसका मैं कभी भी उधार नहीं चुका सकता, सर्वशक्तिमान परमेश्वर, आपका प्रेम कितना महान है, हमने आपके प्रेम के लायक कुछ भी नहीं किया, लिकिन फिर भी, आपने अपने बेटे को स्वतंत्र प्रार्थना करता हूँ कि मैं कभी भी स्वार्थी या धन का प्रेमी न बनूँ, बलकि इसके बजाए आप हमेशा मेरे जीवन का मुख्य प्रेम बने। और मुझे ढाले और आकार दे एक ऐसा विश्वासी बनने के लिए जिससे आप प्रसन्न होते हैं। तर्मनाक रहस्यों को जानने के बावजूद, परमेश्वर, मैं आभारी हूँ कि आपने अभी भी मुझे अपना संपूर्ण प्रेम प्रदान करने का फैसला किया है। आपने मेरी गलतियों के बावजूद मुझे अनुग्रह और दया प्रदान करने का फैसला किया। आपने मुझे अपनी शक्तिशाली प्रेम दिखाने का फैसला किया। हालांकि आप मुझे अंदर से जानते हैं और आप जानते हैं कि मैं कहां कम पड़ जाता हूँ। मेरी मदद करें, पवित्र आत्मा, ताकि मैं कभी भी परमेश्वर के अचूक प्रेम से अंजान न रहूं, ऐसे प्रेम के लिए कभी भी एहसान फरामोश ना होने में मेरी मदद करें, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ प्रभु यीशू, आपकी वफादारी के लिए, यहा पूरे दिन मेरे साथ रहे, और रात में यह मुझे ढंके, मैं सिर्फ आप पर ही भरोसा करता हूँ, और सभी चीजों के लिए मेरा भरोसा रखता हूँ, क्योंकि आपने खुद को बार-बार एक ऐसे परमेश्वर के रूप में साबित किया है, जिस पर मैं भरोसा कर सकता पिता, मैं प्रार्थना करता हूँ कि एक दिव्य और पवित्र शांती, एक नदी की तरह मेरी आत्मा में बह निकले। मैं एक समय में एक दिन जीने और हर नए दिन में आनंदित होने के लिए अनुग्रह के लिए प्रार्थना करता हूँ, मुझे हमेशा धार्मिक्ता और पवित्रता पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करें। प्रारी महिमा तुम्हारी हो परमेश्वर, येशु के नाम में मैं प्रार्थना करता हूँ, आमीन। प्रार्थना करता हूँ, नाम में में मैं मुझे चोड़ दूसरों को ईश्वर करके ना मानना। तु अपने लिए कोई मूर्ती खोद करना बनाना, ना किसी की प्रतिमा बनाना, जो आकाश में, वह प्रित्वी पर, वह प्रित्वी के जल में है। तु उनको दंडवत न करना और ना उनकी उपास न करना, क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर यहोवा जलन रखने वाला ईश्वर हूँ, और जो मुझे से बैर रखते हैं, उनके बेटों, पोतों और परपोतों को भी पितरों का दंड दिया करता हूँ, और जो मुझे से प्रे इंग मार, अभिमानी, निंदक, माता पिता की आज्या टालने वाले, कृतग्न, अपवित्र, दया रहीत, क्षमा रहीत, दोश लगाने वाले, असंयमी, कठोर, भले के बैरी, विश्वास घाती, धीठ, घमंडी और परमेश्वर के नहीं, वरन सुख विलास ही के चाहने वाल और मैं पिता से बिनती करूँगा, और वह तुम्हें एक और सहायक देगा, कि वह सरवदा तुम्हारे साथ रहे, अर्थात सत्य का आत्मा, जिसे संसार ग्रहन नहीं कर सकता, क्योंकि वह न उसे देखता है, और न उसे जानता है, तुम उसे जानते हो, क्योंकि वह तुम्ह